हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं Review Revealed. आप लोगों के बहुत ज़्यादा डिमांड पे, जी हाँ, आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो देखेंगे वहाँ पे कि इतने ज़्यादा कमेंट आते हैं Oppo के रिगार्डिंग। आप किसी भी मेरे वीडियोस को उठा लीजिए, आपको उसमें कम से कम 60 से 70% कमेंट मिलेगा कि Oppo के कॉल को आ, मतलब Oppo के हैंडसेट में लगे हुए लॉक को किस तरह से अनलॉक किया जाता है, काइंडली बताया जाए। इस तरह के बहुत सारे कमेंट आते हैं। तो मैंने ये आज ये सिर्फ आपके डिमांड पे ये वीडियो बनाने का कोशिश किया है, जहां पे हम आपको ये बताएंगे कि यदि आपके पास Oppo का कोई भी हैंडसेट है, कोई भी हैंडसेट है, जी हाँ, ए सीरीज, एफ सीरीज, और उसमें यदि लॉक लग गया है, आप उसे अनलॉक कर पाएंगे बिना कंप्यूटर के हेल्प से, बिना सर्विस सेंटर गए, बिना आपके किसी डाटा को लॉस किए बगैर। तो जी हाँ, आप इस मेथड से अपने हैंडसेट को तो अनलॉक कर ही पाएंगे, साथ में आपका कोई फोटोज़, वीडियोज़, डॉक्यूमेंट, डाटा आपका लॉस नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। यदि आपने सेम जैसा कि हम यहाँ पे बताएंगे इस वीडियो में, वैसा यदि आप अपने आप हैंडसेट में same as it is apply करते हैं स्टेप बाय स्टेप, तो आप अपने हैंडसेट को अनलॉक कर पाइएगा। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, पेशेंस के साथ देखिए, कंप्लीट देखिए, बिना बढ़ाए देखिए, और पूरा स्टेप बाय स्टेप आप इसमें मेरे द्वारा बताए गए जितने भी मैंने प्रोसेस बताए उसे आप यदि अप्लाई कर लेते हैं तो आप भी अपने Oppo में लगे हुए लॉक को अनलॉक कर पाएंगे और अपने फ़ोन को सही तरीके से इस्तेमाल कर पाएंगे। तो चलिए बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले फ्रेंड, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, यदि आपको हमारे वीडियो से कुछ भी हेल्प मिलती है तो वीडियो को लास्ट में लाइक करके जाएं, नहीं तो आप चाहें तो इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए अब बिना देरी किए इस वीडियो को यहीं पर शुरू कर देते हैं। जैसे कि हमने आपको पहले बताया, ये मेरे पास एक Oppo का हैंडसेट है, जी हाँ, और ये लॉक है। साथ में आपने हमारे थंबनेल को तो देख ही लिया है कि हम किस तरह से अपने Oppo के हैंडसेट को अनलॉक करेंगे, उसका आपको यहाँ पे हम प्रोसेस बताने वाले हैं। आप इसे देख सकते हैं, ये लॉकिंग इंटरफेस है हैंडसेट का, और इसमें फ़िलहाल अभी टाइमिंग के अलावा कुछ भी नहीं दिखाया जा रहा, टाइमिंग और डेट के अलावा। फ़िलहाल आपको अपने हैंडसेट में क्या नहीं करना वो बता दूं। आपको अपने हैंडसेट में कुछ भी सिम वगैरह निकालना नहीं है, मेमोरी कार्ड लगा है तो उसे निकालना नहीं है, जैसा आपका फ़ोन है सेम एज it is उसे रखना है। बशर्ते आपको कोशिश करना है कि आपका इंटरनेट ऑन होना चाहिए, या तो वो वाईफाई ऑन हो या फिर मोबाइल डाटा ऑन हो, ऑन होना चाहिए। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे लॉकिंग इंटरफेस आपका अभी नहीं आएगा। जब इसे आप ऊपर की तरफ स्वाइप अप करेंगे तो आपसे यहाँ पे आपने जो भी लास्ट टाइम लगाया होगा पिन, pattern, password, वो आपसे यहाँ पे मांगा जाएगा। अब आप चूंकि इसका password भूल चुके हैं तो अक्सर लोग एक गलती कर देते हैं, कर बैठते हैं। वो गलती करते हैं कि बार बार वो यहाँ पे नया नया password लगा के क्रॉस चेक करते हैं कि शायद मैंने ये लगाया हो, वो लगाया हो, शायद मेरा फ़ोन खुल जाएगा। ऐसा होता नहीं है। गलत गलत password ट्राई ना करें, बार बार ना करें, एक दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार कर सकते हैं। उसके बाद यदि ज़्यादा बार ट्राई करेंगे तो आपसे आपका हैंडसेट परमानेंटली लॉक हो जाएगा। पहले कुछ सेकंड के लिए लॉक होगा, फिर कुछ मिनट के लिए लॉक होगा, और वो सेकंड बढ़ते बढ़ते मैंने तो छः छः हज़ार तक देखे हैं जहाँ पे उनका लॉक छः हज़ार सेकंड के लिए हो जाता है। ये गलती ना करें तो आपको अच्छा रहेगा, आपका टाइम भी बर्बाद नहीं होगा। करना क्या है, सिंपली इस वीडियो को पूरा देखें, आप समझ जाएंगे। नीचे आपको आना है जहाँ पे आपको पिन पैटर्न password डालना था, आपको यहाँ पे दो ऑप्शन खोजना है। पहला है बैक बटन, दूसरा है इमरजेंसी कॉल का बटन। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। क्लिक करेंगे इसे, यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे आपका इमरजेंसी कॉल का पेज ओपन हो जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इस पेज का इस्तेमाल अक्सर लोग पुलिस को फ़ोन करने के लिए करते हैं, एम्बुलेंस को फ़ोन करने के लिए करते हैं, फायर ब्रिगेड को फ़ोन करने के लिए करते हैं। लेकिन इसका इस्तेमाल सर्विस सेंटर में आपके हैंडसेट के अनलॉक या अनलॉक को ठीक करने के लिए भी करते हैं। मतलब कैसे करते हैं, हम यहाँ पे कोड डालेंगे और उस कोड को ध्यान से देखें आप, हो सके तो उसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें, ये आपको हमेशा काम आएगा। वो कोड है स्टार हैज एट डबल नाइन और हैज। जैसे हमने यहाँ पे वो कोड डाला, आप देख सकते हैं आपके, आपके सामने यहाँ पे इंजीनियर मोड ओपन हो गया है। अब जैसे कि इसका नाम है, अब आपको ये, या, मतलब ये तो मतलब विश्वास हो गया होगा या फिर आप कॉन्फिडेंस में आ गए होंगे कि आपका हैंडसेट तो आप अनलॉक हो जाएगा, क्योंकि नाम ही इसका ऐसा है इंजीनियर मोड। अब इंजीनियर मोड से तो आप समझ गए होंगे कि, कि ये क्या क्या, ये क्या क्या काम आपके हैंडसेट में कर सकता है। इंजीनियर मोड के थ्रू आपका हैंडसेट में कुछ भी हो सकता है, आप कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं यदि सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम है। इवन कि आप यदि इसको सीख जाते हैं तो आपको कभी भी सर्विस सेंटर जाना नहीं पड़ेगा यदि आपके हैंडसेट में कोई सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आता है तो। लेकिन जितना ये काम का है उतना ये डेंजरस भी है। यदि आपने इसमें अपने मन से कुछ भी छेड़छाड़ किया तो आपका हैंडसेट खराब हो सकता है, हमेशा के लिए ख़राब हो सकता है और आपका मोबाइल डेड हो सकता है। इसलिए यदि आप नहीं जानते हैं तो पहले इसके बारे में सीख लें। हाँ, ये अलग बात है कि यदि आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें, क्योंकि हमारे वाले कुछ दिनों में इंजीनियर मोड के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं जिसे जान करके आप अपने स्मार्टफोन के मास्टर बन सकते हैं। तो फिलहाल आप इसको कैसे अनलॉक करेंगे पहले ये अच्छे से जान लेते हैं, सीख लेते हैं। उसके बाद आपको हम बताएंगे आने वाले दिन में कि आप अपने इंजीनियर मोड के बारे में कैसे कैसे सीख सकते हैं। ट्रायल आपको मैं करके दिखाऊंगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन खोजना है, उस, उस ऑप्शन का नाम है मैनुअल टेस्ट। फिलहाल आपको यहाँ पे नंबर फोर पे देखने को मिलेगा। आपके हैंडसेट में किसी भी नंबर पे हो सकता है वो number one, number nine, number three. तो यहाँ फिलहाल नंबर फोर पे है तो इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। लेकिन यहाँ भी आपको कुछ भी आपको अपने मन से क्लिक नहीं करना है। मैंने आपको पहले वार्निंग दे दिया है, ये बहुत ही डेंजरस होता है। आपको जितना हम बताएं उतना ही आपको अपने हैंडसेट में अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको इस तरह से राइट स्वाइप करना है और चले जाना है सबसे लास्ट वाले पेज पे, जो आपका अदर का पेज है। आप देख सकते हैं हम अदर वाले पेज पे आ चुके हैं। अब आपको यहीं पे अपने फ़ोन को अनलॉक करने का सारा प्रोसेस करना है। यहाँ पे आप टोटल पांच ऑप्शन देख रहे होंगे। इन पांचों ऑप्शनों में आपको नंबर के जो फर्स्ट और नंबर दो हैं, इनको आपको इस्तेमाल में नहीं लाना है, इनको छूना भी नहीं है। आपको यहाँ पे जो सबसे मेजर है वो आपको बता दूं। आप यहाँ देख सकते हैं नंबर फोर पे एक ऑप्शन है जिसका नाम है, आप देख सकते हैं डेटाबेस वर्जन। आपको इसी डेटाबेस वर्जन को पहले अपने लॉक हुए हैंडसेट में चेक करना है। आपका भी यदि सेम यही डेटाबेस वर्जन है तब तो आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाएगा बिना स, आ, बि, आ, मतलब बिना कोई प्रॉब्लम, बिना कोई देर किए। लेकिन आपका यदि ये नहीं है तो आप ये समझ लो कि आपका पुराना वाला डेटाबेस वर्जन है और आपको ज़रूरत है नए वाले में चेंज करने की। ये बिल्कुल नया है, अपडेटेड है। मैंने इसे मात्र इस वीडियो को शुरू करने के एक मिनट पहले ही इसे अपडेट किया, माफ़ कीजिएगा मैंने आपको इसमें इस वीडियो में दिखाया नहीं। लेकिन अब दिक्कत यहाँ पे ये है कि हर एक Oppo के हैंडसेट का अलग अलग डेटाबेस वर्जन होता है और उसे सेम इसी वर्जन में चेंज करने का जो तरीका है वो भी उसी हिसाब से अलग अलग होता है। तो यदि मैं सब यहाँ बताऊँ जो लगभग कम से कम छः सौ छः सौ टाइप का यहाँ पे आता है डेटाबेस वर्जन, तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी, कम से कम दस घंटे की बन जाएगी। तो उससे अच्छा है कि बिना देर किए चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट में बताइए कि आपके पास Oppo का कौन सा हैंडसेट है और उसका डेटाबेस वर्जन क्या है, ताकि मैं या फिर हमारी टीम आपको विद इन तीस सेकेंड में एक रिप्लाई देंगे। जैसे आप कमेंट करेंगे आपको एक रिप्लाई मिल जाएगा कि आपको क्या करना है अपने अपडेट वर्जन को चेंज करने के लिए। फिलहाल ये मांगे चलते हैं कि आपका भी सेम यही डेटाबेस वर्जन है या फिर आपने हमारे हेल्प से इसे चेंज कर लिया, तो अब आपको आगे क्या करना है। आगे आपको यही करना है कि इसी डेटाबेस वर्जन को आपको कंटिन्यूअसली सेवन टाइम्स जल्दी जल्दी क्लिक करना होगा। जल्दी जल्दी याद रखिएगा। तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं, one two three four five six seven. जैसे आपने इसे सेवन टाइम्स क्लिक किया, आपके हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग मोड, नाम ध्यान से सुनिएगा, मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हो जाता है। अब आप जैसे आपको आपको ये आपने यहाँ सेवन टाइम्स क्लिक किया, आपको ये चेक करना है कि आपका मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हुआ कि नहीं हुआ। तो चेक करने के लिए हम सबसे लास्ट के ऑप्शन को जो कि है रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर, इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ देख सकते हैं आपको एक पास लिखा हुआ मैसेज आ गया, मतलब कि आपके हैंडसेट में जितने भी आपने प्रोसेसर यहाँ पे अप्लाई किया वो सब सही जा रहा है। आपके हैंडसेट में मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हो चुका है। अब इसे आपको बैक करना है और आपको सिर्फ लास्ट का स्टेप यहाँ पे अप्लाई करना है। वो लास्ट का स्टेप है नंबर थ्री पे लिखे हुए की स्टेटस को क्लिक करना। तो चलिए इसे भी क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे आपके हैंडसेट में लगा हुआ सारा लॉक टूट जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं सारे की आपके पास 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 लिखे हुए आ गए हैं, मतलब कि आपका हैंडसेट अनलॉक हो चुका है, सारे की आपके टूट चुके हैं एक घंटे के लिए। अब आपको एक घंटे के अंदर नया password लगा लेना है, नहीं तो आपका हैंडसेट फिर से लॉक हो जाएगा। और उस password को ऐसा लगाएं कि आपको याद रहे। तो आप देख सकते हैं आपका सारा लॉक यहाँ पे टूट चुका। बारी आती है सिर्फ इसे चेक करने की आपका हैंडसेट अनलॉक हुआ या फिर नहीं हुआ। तो, तो चलिए इसे हम बैक करके चलते हैं इसके होम स्क्रीन पे। और फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली इस Oppo के हैंडसेट को अनलॉक कर लिया है, वो भी बिना कंप्यूटर के इस्तेमाल के, बिना आपके डाटा को लॉस किए बगैर। तो इसका मतलब कि आपका ये प्रोसेस सक्सेसफुली इस Oppo के हैंडसेट में, में अप्लाई करता है और आपके Oppo के हैंडसेट को अनलॉक करता है। तो आपके भी हैंडसेट को यह अनलॉक करेगा। यदि कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो हमें कमेंट करके बताएं। बिना देर के चैनल को सब्सक्राइब करें, आप कमेंट करें कि आपके पास Oppo का कौन सा हैंडसेट है और आपका मेन बोर्ड वर्जन या फिर डेटाबेस वर्जन क्या है, ताकि हम आपको विद इन थर्टी सेकेंड एक, एक रिप्लाई देंगे और उस रिप्लाई से आप भी अपने हैंडसेट को अनलॉक कर पाएंगे। आगे भी इसी तरह के नए नए ट्रिक के वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में, तो इसी तरह से देखते रहें Review Revealed.